हम सब आपने डे टो डे लाइफ में करते हैं बहुत सी टेकनोलोजी के यूज पर जिसके मदद से हम यह कर पाते हुए साइंस जिसके मदद से हम लोग टेकनोलोजी में आगे बढ़ रहे हैं पर साइंस का में पार्ट है फिजिक्स पर क्या ही है वातिक विज्ञान वाट इस फिजिक्स हलो फ्रेंड्स एंड वेक्वाइक टू इंफिनिटिक के वर्स मेरा नाम है डिसभ राज और लेकर आजाओ आपके लिए कमाल की साइंस वीडियो इसको बताऊगा और इस फिजिक् तो कोशन है वाट इस फिजिक्स तो फिजिक्स को समझने से पहले सबसे पहले हम लोग इसका डिक्सिनरी निंग देखता है लिए मसे हमें समझनाना सफव सुक्वांग्रो के तड़ी से चलिए इस समझते हैं उनके तड़ीके से तो फिजिख् ze1 एक हम लोगों ने उसे इन पात में बाठा तो चलिए देखते हैं पहला है उसका को संवान जो हम लोग को संभते हैं दूसरा पार्ट अंडर्स्टाइंडिंग जो समंझे उसे समझते हैं और तीसरा पार्ट करते हैं तो यह था तीन का तीन पार्ट आप चलिए हम लोग इससे अच्छे से उसके भीजा्याम फ़िए बैठा को सोच रहा था तहीं उसके सिर्प पे एक सेब गिरा तो उसने उस मैं अपने आप से एक कुस्सन किया कि ये से नीचे क्यों गिरा उपर क्यों ने गिरा तो उसके बाद उसने अपने कुस्सन को समझा कि जब किसी पर कोई external force लगता है तब वो motion में आता है नहीं तो वो रेस्ट का रेस्ट में ही रहेगा तो किसी भी चीज को motion में लाने के लिए कोई एक external force जरूरी है तो उसने conclude किया और उसी force को कहा gravitational force और उसने ये conclude किया कि दो object के बीच में एक force लगता है जो कि हुआ है gravitational pull फिर उसके 152 साल बाद एक बंदा आया जिसको अभी गुजरे हुए 73 साल हो चुके फिर भी दुनिया सोचती है यह वह बंदा क्यों आया तो उसके बारे में खेर हम लोग एक कोसन किया तो उसने अपने कोसन को समझना शुरू किया और उसके बाद उसने सूचा कि आर्थ जो है सन के चार आफ रिवाल कर रहा है यह gravitational pull के वाज़े से कर रहा है इस दोनों की बीच में लग रहा है उसका काउच किया तो वह इस नतीजे में पहुचा कि यह जो gravitational force लग रहा है वह स्पेस फैबरिक के वाज़े से लग रहा है जो स्पेस है वह हमलों का फैबरिक से बनावाया है और हमारा सन उसके उपर अगर रख दे तो वह वहां के फैबरिक को दबा देता है वहां पर दबा बन आता है और उसके चार ओव अर्थ डिवाल्ब करता है तो इसने इस नतीजे में पहुचा कि यह स्पेस फैबरिक के वज़े से लगता है तो उसने बाद उसने अपने इस understanding को जो उसने समझा उसको conclude किया और conclude करने के बाद उसने लिखा कि जो gravitational force लगने का काउज है हमारे सन और अर्थ की बीच में उसका कारण सिफ स्पेस फैब्रिक है, जिसके दवाव के कारण अर्थ उसके चारोर डिवॉल करता है, तो उसने यहाँ पर भी कन्क्लूड किया, और जो उसने जो कन्क्लूड किया, उसका result बनाया, एक solution बनाया, और उसके बाद उसने इसे दुनिया को समझाया कि इसका कारण क्या तो चलिए जो उसने रिजल्ट बनाया उसको अच्छे से समझने के लिए हम लोग एक वीडियो देखते हैं जिसके देखने के बाद आप उस चीज को बहुत अच्छे से समझ जाएंगे तो चलिए वो वीडियो देखते हैं तो इस वीडियो आप देख सकते हैं कि कैसे एक भारी अब्जेक्ट को बीच में रखा गया जिसके कारण वह चारों तरफ दबाव बनाया और यह चोटा अब्जेक्ट उसके चारों गूम रहा है उसके यह कंक्लूड करने के बाद साइंस में बहुत बारा बदलाव आया बहुत तरीके के थियोरीज आये नए कंसेप्ट आये जिसे हम लोग बाद के वीडियो में समझेंगे तो न्यूटन का जो आइडिया था उसमें कुछ चेंजे जा गए तो इस एक्जांपल समय यह भी समय में आता है जो फिजिक से वह कभी खतम नहीं होता उसके नहीं नहीं लॉज आते रहते हैं तो न्यू इन्वेंशन टेक्नलोजी अप्ग्रेडेशन में फिजिक्स का बहुत बढ़ा हात है चाहिए वह छोटी सी बल्ब हो या फिर उस बल्ब को जलाने के लिए हमें जो अलेक्रिसिटी चाहिए और भी बहुत काम के लिए जो अलेक्रिसिटी चाहिए उसको भी डेवलोप करने में फिजिक्स का बहुत बढ़ा हात है या फिर जो हम लोग आराम से घर बाट के जो टीवी चलाते या फिर जीपिए से अपना एक्जेक्ट लोकेशन पता करते हैं उसमें भी फिजिक्स का बहुत बढ़ा हात है या फिर इंडेक्शन मोटर को स्टार्ट करने के लिए भी हमको अलेक्रिक मेंगनेटिक फिल्ड की बहुत जड़त पड़ती है जिसे न्यूटन के साड़े लॉज भी आपको डेली एक्जांपल में दिख जाएंगे जैसे ठा सब्सक्राइब करें तो न्यूटन के लॉज और उनके प्रिंस्पल अपलाई होता है और उसके बाद आइस्टीनियां फिजिक्स में थियोरी आफ रिलेटिविटी या फिर जनरल थियोरी फिलेटिविटी बताया गया आइंस्टीन के द्वारा या फिर आपको कॉन्टम फ यह था टाइप फिजिक्स आब हम बात करने जा रहे हैं फिजिक्स के वह ब्रांच के बारे में इसका नाम है मॉडर्न फिजिक्स इसमें आपको बहुत से इंट्रेस्टिंग चीज़े मिल जाएगे जैसे यह स्ट्रक्चर आफ एटम गैलेक्सीज प्लैनेट क्वांटम थि qt qt q qt q qt q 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 और बेल आइकन को दवा दिए ताकि आपको नेकर वीडियो के नोटिफिकेशन मिलते रहे तो बस आज के लिए सिप इतना ही अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो नहां मत भूलिएगा और कमेंट में मुझे बताइए कि आपको ये वीडियो कैसा लगा और चैनल को सब्सक्राइब करने मत भूलेगा और बेल आइकन को भी दवा दिजेगा थेंक यू एंड गुडबाई मिलते हैं नेक्टाइब गुरुत्वाकर्षन दिस्कोवड़ पाई न्यूटन ग्राविन्टेशन दिस्कोवड़ पाई न्यूटन कौपी पकडे कलम पकडे पैठे थे आराम से सर पे उनकी सेब किरा बने वैज्यानिक माहान रे गुरुत्वाकर्षन दिस्कोवड़ पाई न्यूटन ग्राविन्टेशन दिस्कोवड़ पाई न्यूटन कोट पहनी रहते थे घुंगराले उनकी पाल रे स्टूटेट कापे थर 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 सुनकर उनका नाम रे गुरुत्वाकर्षन दिस्कोवड़ पाई न्यूटन ग्राविन्टेशन दिस्कोवड़ पाई न्यूटन खुरुत्वड़ पाई न्यूटन